नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News चौबीस और मैं हूं नीरज कुमार और वक्त हो चुका है midday news का। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने उत्तर कोरियाई नेता किम जोंग उन को निजी रूप से एक पत्र भेजकर अच्छे संबंध बनाने की अपील की और वैश्विक कोरोना के खिलाफ लड़ाई में सहयोग की पेशकश की। यह जानकारी किम की बहन ने सोशल मीडिया के जरिए दी है। आज सुबह सात बजे से ही पीएम नरेंद्र मोदी के आह्वान पर janta carfew लगाया गया है। इस कर्फ्यू के साथ प्रधानमंत्री ने आज शाम पाँच बजे लोगों से छत पर, बालकनी में या घर के दरवाजे पर खड़े होकर तालियां, थालियां और शंख घंटी बजाने की अपील की है, ताकि इससे लड़ने वाले हजारों डॉक्टर और प्रोफेशनल्स का हौसला बुलंद हो सके। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि आने वाले दिनों में भी janta carfew के लिए हमें तैयार रहना होगा। आपको बता दें कि यूपी में अब तक कोरोना के सत्ताईस मामले मिले हैं, जिनमें से ग्यारह मरीज ठीक भी हो गए हैं। देश भर में लोग janta carfew को लेकर खुद ही सपोर्ट करते दिख रहे हैं, जहां इस दौरान देश भर में ऐसी तस्वीरें आ रही है जिनमें साफ साफ पता चल रहा है पीएम मोदी के अपील पर लोगों ने अपने घरों में ही खुद को रखा है और बाहर पूरी तरह से सन्नाटा पसरा हुआ है। रेलवे ने कहा है कि बारह कोरोना पॉजिटिव लोग अलग अलग ट्रेनों में सफर कर रहे थे, जिनके बारे में पता चलने के बाद उन्हें आइसोलेशन में भेज दिया गया है। लेकिन इन सबको ध्यान में रखते हुए आम लोगों को अब ट्रेन में सफर करना सही नहीं है, क्योंकि ना जाने और कितने लोग ट्रेन में कोरोना पॉजिटिव सफर कर रहे हैं। राज्यसभा सांसद पूर्व सी जे आई रंजन गोगोई को घेरते हुए सुप्रीम कोर्ट के दिग्गज वकील कपिल सिब्बल ने कहा है कि वह दो हज़ार अठारह में तत्कालीन चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा के खिलाफ महाभियोग प्रस्ताव में सुप्रीम कोर्ट का समर्थन मांगने उनके घर आए थे। सिब्बल के मुताबिक जस्टिस गोगोई ने तब सिब्बल को उनके घर में घुसने नहीं दिया था। भारत में कोरोना के मामले की संख्या अब तक तीन सौ तीस के पार हो गई है। इस बीच पीएम नरेंद्र मोदी ने लोगों से janta carfew का पालन करने की अपील की। उन्होंने ट्वीट कर कहा, हम सभी इस कर्फ्यू का हिस्सा बने। जो कदम हम अभी उठाएंगे वे आने वाले वक्त में मदद करेंगे। अंदर रहें, स्वस्थ रहें। पीएम मोदी के सार्क देशों में कोरोना से लड़ने के मदद के लिए कोविड नाइन्टीन फंड में योगदान देने के लिए भूटान, नेपाल और मालदीव ने धन्यवाद दिया है। आपको बता दें कि नेपाल और भूटान ने भी इस फंड में अपना योगदान दिया है, जबकि अफगानिस्तान छोटा देश होने के बावजूद वन मिलियन डॉलर देने की बात कही है। मद्रास हाईकोर्ट के जस्टिस एस एम सुब्रमण्यम ने कोरोना से प्रभावित और असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की मदद के लिए मुख्यमंत्री राहत कोष में एक महीने का दो पॉइंट दो पाँच लाख का वेतन दान दे दिया है। उन्होंने कहा, लॉकडाउन के दौरान श्रमिक की आय प्रभावित हो सकती है, ऐसे में अमीरों को गरीबों की मदद करने के लिए योगदान देना चाहिए।
कोरोना के चलते स्कूल बंद होने पर केंद्रीय मानव संसाधन मंत्रालय ने राज्य सरकार से कक्षा एक से आठ तक के सभी छात्र छात्राओं को मिड डे मील या खाद्य सुरक्षा भत्ता देने का निर्देश दिया है। सरकार ने प्राइवेट लैब्स के लिए गाइडलाइन जारी करते हुए कहा है कि कोरोना टेस्ट की फीस पैंतालीस सौ से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा नमूना कलेक्ट करने, उसे जांचने, रिपोर्टिंग प्रोटोकॉल और नमूना स्टोर व नष्ट करने से जुड़ी गाइडलाइन भी जारी की है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने आम लोगों से अपील की है कि वे सिर्फ फैशन या फिर अपना आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए कोरोना की जांच न कराएं। सरकार ने पिछले चौदह दिनों में विदेश से लौटे लोगों या उनके संपर्क में आए लोगों को ही कोरोना टेस्ट कराने को कहा है। नाडा के महानिदेशक नवीन अग्रवाल ने कहा है कि हमने डोप नमूना की संख्या में पचहत्तर प्रतिशत की कमी कर दी है। अभी उन्हीं खिलाड़ियों का जांच कर रहे हैं जो डोपिंग मामले में उच्च जोखिम पर हैं और ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। गुजरात सरकार ने अहमदाबाद, सूरत, राजकोट और वडोदरा को पच्चीस मार्च तक के लिए लॉकडाउन करने की घोषणा की है। हालांकि सब्जी, डेयरी और मेडिकल सामान जैसे रोजमर्रा की जरूरतों वाली चीजों की दुकानें खुली रहेगी। राजस्थान के सी एम अशोक गहलोत ने कोरोना को देखते हुए बाईस मार्च से इकतीस मार्च तक के लिए पूरे राज्य को लॉकडाउन कर दिया है। इस दौरान रोजमर्रा के चीजों की दुकानें ही खुली रहेगी। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच कुछ स्वास्थ्य कर्मियों की लापरवाही वाला एक वीडियो सामने आया है, जहां कर्नाटक के एक रेलवे स्टेशन पर यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग के लिए नियुक्त किए गए एक कर्मचारी कुर्सी पर बैठकर फोन पर बात कर रहा है और इस दौरान कई लोग बिना स्क्रीनिंग के ही निकल रहे हैं। janta carfew के बीच दिल्ली के शाहीन बाग इलाके में एक चौंकाने वाली घटना सामने आई है, जहां नागरिकता संशोधन कानून को लेकर तीन महीने से ज्यादा समय तक यहां बैठे लोगों ने पेट्रोल मामले की बात कही है। बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार ने होम क्वारंटीन स्टैंप के बावजूद बाहर घूमने वाले लोगों को लेकर कहा है कि ये क्या मानसिकता है। उन्होंने कहा, कोरोना छुट्टी पर नहीं है, ओवर टाइम कर रहे रेस में आगे चल रहा है। अगर आपको रेस जीतनी है तो डॉक्टरों, नर्सों, पुलिस और प्रशासन की मेहनत को रेस के बीच लंगड़ी मत लगाइए। लंदन से लौटने के बाद खुद को आइसोलेशन में न रखने पर आलोचना झेल रही कनिका कपूर के समर्थन में सोनम कपूर आई है। सोनम ने लिखा है, दोस्तों कनिका नौ तारीख को वापस आई और उस वक्त भारत में सेल्फ आइसोलेशन नहीं बल्कि होली खेला जा रहा था। परंतु सोनम को शायद ये नहीं पता कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो तारीख को ही अपने स्टेटमेंट में कहा था कि वो होली नहीं मनाएंगे।
पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान जावेद मियांदाद ने कहा है कि विराट कोहली उनके पसंदीदा भारतीय क्रिकेटर हैं। विराट के बारे में कुछ कहने की जरूरत नहीं है, उनका प्रदर्शन खुद बहुत कुछ कहता है। उन्होंने आगे कहा, उनके शॉट देखिए, उन्हें बल्लेबाजी करते देखना अच्छा लगता है।
तो ये थी मिड डे की ताजा तरीन खबरें और ऐसे ही खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है, घंटी है, उसे भी दबा दीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सकें अपडेट।